डाउटनट पर आप पाएं कोटा के बेस्ट और टॉप टीचर्स जैसे NV sir, GB sir, Akanksha ma'am की फ्री वीडियो लेक्चर्स। आज ही डाउनलोड कीजिए डाउटनट ऐप।
हेलो फ्रेंड्स, तो आज का जो हमारा चैप्टर है वो है आपका D और F Block Elements, जिसका आज हम पार्ट वन जो है वो स्टडी करेंगे। अब अगर मैं बात करूं पार्ट वन में आज हम क्या पढ़ेंगे और पार्ट टू में क्या पढ़ने वाले हैं, तो पहले वो मैं डिस्कस कर देती हूँ। पार्ट वन में एफ और D Block Elements के जो जनरल इंट्रोडक्शन है, या फिर मैं बोलूँ कि जो जनरल प्रॉपर्टीज़ हैं कि इनके कौन से ऑक्साइड्स बनते हैं, कौन से ऑक्सीडेशन स्टेट शो करते हैं, वो सब पढ़ेंगे। और इवन जो आपका F Block Elements है उसकी भी वही इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, ऑक्सीडेशन स्टेट, वो सब पढ़ेंगे, इनका atomic radii, ionization enthalpy, all these things. जो आपका सेकंड पार्ट होगा उसमें हमारे आपको पता है कि D Block Element में सबसे मेन जो दो हमारे कंपाउंड्स हैं, जिसमें से एक है आपका K M N O four potassium permanganate और एक है आपका K two C R two O seven potassium dichromate. इन दोनों कंपाउंड्स की रिएक्शंस जो कि आपकी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये अपना जो ऑक्सीडाइजिंग करेक्टर शो करते हैं वो सब, वो रिएक्शंस हम स्टडी करेंगे। और इसके अलावा जो आपके D ब्लॉक के एलिमेंट्स हैं, ट्रांजिशन जो एलिमेंट्स हैं, उनके भी कुछ रिएक्शंस होती हैं, जैसे आपका आयरन है, ठीक है, आयरन एक बहुत ही मोस्ट अननोन कंपाउंड है ट्रांजिशन एलिमेंट्स में, ठीक है, बहुत इजीली मिल भी जाता है। तो आयरन की कुछ रिएक्शंस हो गई, या फिर कॉपर की कि ये एसिड वगैरह के साथ किस टाइप के रिएक्शन शो करते हैं, बेस के साथ कैसे रिएक्ट करते हैं, जिंक हो गया, तो जो हमारे काफ़ी कॉमन कंपाउंड्स हैं उनकी कुछ रिएक्शंस की बात करेंगे। देन इन्हीं कंपाउंड्स पे आपके कुछ टेस्ट भी होते हैं, जैसे क्रोमाइल क्लोराइड टेस्ट है, तो हो, हो सकता है कि आपके एग्जाम में क्वेश्चन इसी टाइप से आ जाए, क्रोमाइल क्लोराइड टेस्ट में रिएजेंट कौन सा होता है या फिर किन कंपाउंड, कौन से कंपाउंड ये टेस्ट पॉजिटिव देते हैं। तो ये सब जो पार्ट बचा हुआ है ये हम सेकंड पार्ट में डिस्कस करेंगे। आज हम D और F Block का इंट्रोडक्शन पार्ट डिस्कस करेंगे। अब देखिए D ब्लॉक में जो सबसे मेन हमारी सीरीज आती है वो आती है आपकी जो फर्स्ट ट्रांजिशन सीरीज है। और जो फर्स्ट ट्रांजिशन सीरीज है उसमें आपके एलिमेंट्स कुछ ऐसे होते हैं। सबसे पहले आता है आपका scandium, then titanium, vanadium, chromium, उसके बाद आता है आपका मैग्नीज, मैग्नीज के बाद आएगा आपका आयरन, कोबाल्ट, निकल, कॉपर और जिंक। ये इस टाइप से आपके एलिमेंट्स आते हैं। जिंक के नीचे आता है आपका कैडमियम और मरकरी। अब देखिए ये जो आपके तीन एलिमेंट्स हैं इनको हम ट्रांजिशन एलिमेंट्स कंसिडर नहीं करते हैं, क्योंकि ट्रांजिशन D Block Elements हैं ये, बट ट्रांजिशन एलिमेंट्स नहीं है। ट्रांजिशन एलिमेंट्स के लिए हमने बोला कि जो आपका D ऑर्बिटल है उसमें वन से टेन मतलब अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन आपका होना चाहिए, फुली फिल्ड नहीं होनी चाहिए आपकी शेल, राइट। बट जिंक और कैडमियम मरकरी की बात करें तो यहाँ पे जो आपकी कॉन्फ़िगरेशन आती है दैट इज D ten और एस टू, ये कॉन्फ़िगरेशन होती है, right. D orbital completely filled होता है और आपका एस ऑर्बिटल भी कंप्लीटली फिल्ड हो जाता है। बाकी के जो एलिमेंट्स की बात की जाए तो इनकी जो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है ये आपकी नॉर्मल मूव करती है, जैसे स्कैंडियम जो कि आपका फर्स्ट D ब्लॉक का एलिमेंट है, तो इसकी जब आप इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन की बात करेंगे तो यहाँ पर आता है आपका three D one and then four S two. जब स्कैंडियम में मूव करेंगे तो यहाँ पे ये आपका थ्री डी टू हो जाएगा, क्योंकि जो आपका इलेक्ट्रॉन है वो तो डी ऑर्बिटल में फिल हो रहे हैं, एस ऑर्बिटल आपका ऑलरेडी फिल्ड है। वेनेडियम में आते आते ये हो जाता है आपका थ्री डी थ्री। अब आता है क्रोमियम की बात, ठीक है। तो क्रोमियम में होना तो क्या चाहिए थी आपकी electronic configuration three D four and then four S two, but ये इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन नहीं होती। यहाँ पर एक एक्सेप्शन है इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन का, जो कि क्या है आपका three D five four S one. इस डी ऑर्बिटल ने क्या किया, जो आपका एस ऑर्बिटल था उससे एक इलेक्ट्रॉन ले लिया। अब हुआ क्या, अब इस केस में देखिए जो आपका डी ऑर्बिटल है वो भी हाफ फिल्ड है और जो आपका एस ऑर्बिटल है वो भी क्या है, हाफ फिल्ड। तो यहाँ पर दोनों ही ऑर्बिटल्स आपके हाफ फिल्ड हैं, इसलिए ये इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन आपकी ज़्यादा स्टेबल है। देन उसके बाद की बात करें तो आपकी सिंपल चलती है मैग्नीज, सिंपली आपका थ्री डी फाइव लेगा, आयरन में थ्री डी सिक्स, उसके बाद फोर एस टू ऑर्बिटल्स तो सभी में है। कोबाल्ट की बात करेंगे थ्री डी सेवन, निकल आता है आपका थ्री डी एट। उसके बाद जो आपका कॉपर है ये फिर से एक एक्सेप्शन शो करेगा, होना चाहिए थी आपकी three D nine and then four S two, but ये भी क्या करता है, एस से एक इलेक्ट्रॉन इंसर्ट कर लेगा, तो ये होती है आपकी three D ten and then four S one. तो जो डी ऑर्बिटल है ये आपका कंप्लीटली फिल्ड हो गया एंड जो एस ऑर्बिटल है वो क्या हो गया आपका हाफ फिल्ड। उसके बाद जो आपके डी ब्लॉक के एलिमेंट्स हैं ये वेरियस ऑक्सीडेशन स्टेट शो करते हैं। कैसे? एक तो ये आपका जो एस ऑर्बिटल के जो दो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं उन इलेक्ट्रॉन को लूज कर देते हैं, ठीक है, और बाकी के जो आपके डी ऑर्बिटल के इलेक्ट्रॉन्स होते हैं उनकी वजह से भी ये अपनी ऑक्सीडेशन स्टेट हाईएस्ट लेवल तक जाते हैं। तो जो हाईएस्ट ऑक्सीडेशन स्टेट शो करते हैं transition element that is plus eight, okay, plus seven तो मैग्नीज भी आपका शो कर देता है, तो जो plus eight oxidation state show करता है वो होता है आपका ऑस्मियम। ऑस्मियम क्या करता है, plus eight oxidation state show करता है, जो कि अब अपने ऑक्साइड में ही शो करता है। उसके बाद इवन कुछ एलिमेंट्स ऐसे भी होते हैं आपके, कुछ कंपाउंड्स ऐसे भी हैं जहाँ पे जो आपके ट्रांजिशन एलिमेंट्स हैं वो जीरो ऑक्सीडेशन स्टेट शो करता है। क्या करता है, जीरो ऑक्सीडेशन स्टेट। जैसे कि आपका एक कॉम्प्लेक्स होता है दैट इज निकल, निकल से चार कार्बोनिल लीगेंड्स मतलब सीओ जो है, कार्बन मोनोऑक्साइड जो लीगेंड्स हैं वो अटैच्ड होती हैं। तो इस केस में जो आपका निकल है ये क्या कर रहा है, जीरो ऑक्सीडेशन स्टेट को शो कर रहा है, क्योंकि जो आपकी कार्बन मोनोऑक्साइड लीगेंड है ये क्या है आपकी एक न्यूट्रल लीगेंड है। क्या है, न्यूट्रल लीगेंड। अब न्यूट्रल लीगेंड है तो इसकी वजह से तो कोई चार्ज नहीं आएगा, तो ये क्या करेगा, अपना जीरो ऑक्सीडेशन स्टेट शो करेगा। ऐसे ही आपका आयरन सी ओ फाइव, ये जो कंपाउंड है ये भी आपका क्या करता है, एक जीरो ऑक्सीडेशन स्टेट कंपाउंड है। यहाँ पे आयरन के पास कोई भी ऑक्सीडेशन स्टेट स्टेबल नहीं है। देन बात की जाए तो मोस्टली जो आपके कंपाउंड्स हैं, मतलब जब आप स्कैंडियम से जिंक की तरफ मूव करते हैं तो जो आपके प्लस टू ऑक्सीडेशन स्टेट है ये क्या होती चली जाती है, मोर स्टेबल होती हुई चली जाती है, ठीक है। अब ये तो आप इजीली वैसे भी देख सकते हैं, आपका जिंक है ये सिर्फ दो ही इलेक्ट्रॉन लूज कर सकता है, जिंक सिर्फ plus two oxidation state show करेगा और कोई भी नहीं। तो जो आपका जिंक है इसकी प्लस टू ऑक्सीडेशन स्टेट ही ज़्यादा स्टेबल होती है। सिमिलरली आप अब सोचेंगे कॉपर, तो कहेंगे कॉपर की तो कॉपर प्लस वन ऑक्सीडेशन स्टेबल होनी चाहिए, बट नहीं। अब प्लस वन में क्या होगा, थ्री डी टेन इलेक्ट्रॉन्स होंगे, बट उसके बावजूद जो आपका कॉपर है इसकी प्लस टू ऑक्सीडेशन स्टेट जो है ये क्या होती है आपकी ज़्यादा स्टेबल होती है, ठीक है। इसका जो रीज़न होता है ये आपका ई नॉट जो आपका रिडक्शन पोटेंशियल होता है वो इसका रीज़न होता है। होता क्या है कि जो आपका ई नॉट है, ई रिडक्शन जो है कॉपर प्लस से कॉपर का ये ज़्यादा होता है, और जो आपका ई नॉट कॉपर टू प्लस से जो कॉपर होता है वो क्या होता है आपका कम। तो इस वजह से जो आपका कॉपर प्लस टू है वो क्या हो जाएगा, एक स्टेबल ऑक्सीडेशन स्टेट हो जाती है आपके कॉपर की, ठीक है। एंड देन जो आपके मैग्नीज और क्रोमियम की बात करें तो देखिए मैग्नीज क्या है, थ्री डी फाइव, और इसके बाद इसके पास फोर एस टू है, तो ये क्या करेगा, अपने दो इलेक्ट्रॉन लूज करने की कोशिश करेगा, राइट। तो इस वजह से जो आपका मैग्नीज है ये plus two oxidation state stable होती है, जबकि जो आपका क्रोमियम होता है वो प्लस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट में स्टेबल होता है। अब जब क्रोमियम प्लस तीन इलेक्ट्रॉन निकालेगा, मतलब एक एस से जाएंगे और दो ऑर्बिटल, दो इलेक्ट्रॉन्स आपके डी ऑर्बिटल से जाएंगे, तो इसमें इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन बचती है आपकी थ्री डी थ्री। तो जो आपकी three D three electronic configuration होती है, देखिए ये चीज़ आप जब next chapter that is coordination compounds जब पढ़ेंगे तो आपको पता है कि जो आपके डी ऑर्बिटल्स हैं ये क्या होते हैं, आपके स्प्लिट होते हैं, एंड स्प्लिट होते हैं किसमें, T two G and E G orbitals में। जब आप टी टू जी ऑर्बिटल जो होते हैं इसमें आपके तीन ही ऑर्बिटल्स होते हैं इस टाइप से, इनमें जब आप इलेक्ट्रॉन की फिलिंग करेंगे तो ये सिंगल सिंगल इलेक्ट्रॉन फिल हो जाएगा। तो जो टी टू जी ऑर्बिटल है ये क्या होता है आपका हाफ फिल्ड, इस वजह से जो आपका क्रोमियम है इसकी जो प्लस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट है वो क्या होती है, सबसे ज़्यादा स्टेबल। देन जो आपका डी ब्लॉक के एलिमेंट्स हैं इनमें एक आपका एलिमेंट है जो कि सबसे हाईएस्ट जो मेल्टिंग पॉइंट है वो इसी का होता है, और वो कंपाउंड है आपका टंगस्टन, जिसको हम डब्ल्यू से रिप्रेजेंट करते हैं, दैट इज टंगस्टन। क्या होता है इसका हाईएस्ट मेल्टिंग पॉइंट।
ठीक है। अब ट्रांजिशन एलिमेंट में ही हमारे पास एक एलिमेंट ऐसा है जो रूम टेम्परेचर पे लिक्विड स्टेट में एग्जिस्ट करता है, और वो कौन सा होता है आपका मरकरी। देखिए ये चीज़ मैं आपको दो तीन बार बता चुकी हूँ कि जो मरकरी है ये आपका रूम टेम्परेचर पे लिक्विड स्टेट में एग्जिस्ट करता है। ठीक है, इसके बाद अगर अब हम एटॉमिक रेडियाई की बात करें तो देखिए आपको पता है कि हमारे पास यहाँ पे जो D ब्लॉक एलिमेंट्स हैं उनमें दो तीन सीरीज हैं। ठीक है, सबसे तीन ट्रांजिशन सीरीज की बात करते हैं तो जो first series that is scandium वाली, तो वो उसको हम बोलते हैं three D, then next four D series आती है एंड फाइव डी आता है, क्योंकि इसमें थ्री डी इलेक्ट्रॉन फिलिंग हो रहे होते हैं, इसमें फोर डी स्टार्ट हो जाता है और इस टाइम पे फाइव डी। तो देखिए जब आप थ्री डी से फोर डी की तरफ जब मूव कर रहे हैं, आपको पता है डाउन द ग्रुप, एक ही ग्रुप में जब आप मूव करते हैं तो साइज क्या होता है, इंक्रीज। तो थ्री डी से फोर डी सीरीज में आते हैं तो जो आपका साइज है वो क्या होता है आपका इंक्रीज होता है। बट जब फोर डी से फाइव डी की तरफ जाते हैं तो जो आपका साइज है वो क्या रहता है, सेम। सेम रहने का रीजन है आपका लेंथेनॉइड कॉन्ट्रैक्शन, मतलब आपका साइज में बहुत ज़्यादा इंक्रीज नहीं होता, ऑलमोस्ट सिमिलर साइज ही होता है। ठीक है, उसके बाद आपको पता है कि जो आपके D ब्लॉक एलिमेंट्स हैं ये कलर्ड कंपाउंड्स होते हैं। ठीक है, और ऊपर से ये अपना मैग्नेटिक बिहेवियर भी शो करते हैं। उसके अगर रीज़न की बात की जाए तो देखिए कलर का जो आपका रीज़न है कि आपके कुछ कंपाउंड्स क्या होते हैं, कलर होते हैं, तो वो होता है आपका डी डी ट्रांजिशन की वजह से। जैसे कि अभी हमने बात की कि जो आपका क्रोमियम प्लस थ्री है इसमें कितने इलेक्ट्रॉन्स हैं, थ्री डी थ्री इलेक्ट्रॉन्स हैं, राइट। तो मैंने बोला कि आपका टी टू जी जो शेल है, सब शेल है, उसमें आपके तीन इलेक्ट्रॉन्स हैं और ऊपर आपका कहीं पे ई जी है। अब ये हुए तो आपके डी ऑर्बिटल सी तो स्प्लिट हुए हैं, तो टी टू जी से ई जी में जो आपका इलेक्ट्रॉन है इसके क्या होगी ट्रांजिशन, ये इलेक्ट्रॉन यहाँ से एक्साइट होकर किसमें चला जाएगा, ई जी ऑर्बिटल में, एंड देन ये इलेक्ट्रॉन आपका वापस आएगा। जब वापस आएगा तो एक अमाउंट ऑफ एनर्जी रिलीज करेगा। पहले उसने एनर्जी एब्जॉर्ब की, तो ये विजिबल रेंज जो रेंज होती है वहाँ पे आपकी जो एनर्जी है या फिर बोले विजिबल रेंज की जो वेवलेंथ होती है उसको एब्जॉर्ब करते हैं, एंड देन उसका कॉम्प्लीमेंट्री कलर हमें शो होता है। तो इस वजह से जो आपके कंपाउंड्स हैं डी ब्लॉक के वो कलर्ड होते हैं, that is D D transition की वजह से। बट यहाँ पे कुछ एक्सेप्शन भी है, जैसे कि आपको पता है कि आपका जो कंपाउंड है that is K M N O four, ये क्या होता है आपका एक कलर्ड कंपाउंड होता है। क्या होता है आपका कलर्ड। अगर आपने इस कंपाउंड को देखा हो कभी लैब में, आपने सॉरी, मतलब लैब में जब कभी एक्सपेरिमेंट्स करे होंगे तो आपने देखा होगा कि जो आपका पोटेशियम परमैंगनेट है ये डार्क पर्पल कलर का होता है।
कैसा होता है? डार्क पर्पलिश पिंकिश कलर का होता है ये कंपाउंड। अब अगर यहाँ पे आप मैग्नीज के ऑक्सीडेशन स्टेट कैलकुलेट करेंगे तो क्या आती है? पोटेशियम का होता है प्लस वन चार्ज, मैग्नीज का हमें नहीं पता, हमें कैलकुलेट करना है प्लस ऑक्सीजन फोर है और चार्ज कितना होता है? Minus two equals to zero आएगा क्योंकि न्यूट्रल कंपाउंड है। अब जब आप यहाँ से एक्स की वैल्यू कैलकुलेट करेंगे दैट इज प्लस सेवन, ये कितना आ रहा है आपका? प्लस सेवन आ रहा है। और मैग्नीज की जो वैलेंस सेल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होती है वो होती है आपकी three d five four s two. Manganese जब प्लस सेवन में जाएगा तो फाइव फोर टू सेवन सारे इलेक्ट्रॉन्स निकल गए, यहाँ पे थ्री डी क्या है आपका? जीरो। जब डी ऑर्बिटल में कोई इलेक्ट्रॉन ही नहीं है तो ये कंपाउंड आपका ट्रांजिशन, डी डी ट्रांजिशन पॉसिबल नहीं है, तो ये कंपाउंड आपका कलर्ड कैसे है? अब ये जो रीजन है इन कंपाउंड्स के कलर का, ये हम बात करेंगे नेक्स्ट वीडियो में जब हम potassium permanganate and potassium dichromate दोनों ही कंपाउंड्स को डिस्कस करेंगे, तो वहां पे इनके कलर का रीजन भी बताएंगे आपको, ठीक है। अभी के लिए ये आपके लिए एक क्वेश्चन है, आपको सोचना है कि ये कंपाउंड्स आपके कलर्ड क्यों हैं। इसके अलावा आपने देखा है कि जो ये आपके कंपाउंड्स हैं ये मैग्नेटिक बिहेवियर भी शो करते हैं। मैग्नेटिक मोमेंट मतलब कोई भी कंपाउंड है वो डायमैग्नेटिक है या पैरामैग्नेटिक है, ये हम पता करते हैं कि उसमें कितने नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स हैं, ठीक है। अब अगर आपको किसी कंपाउंड का मैग्नेटिक मोमेंट निकालना है जिसको हम म्यू से रिप्रेजेंट करते हैं, तो उसका फॉर्मूला होता है आपका n into N plus two. और यहाँ पे जो आपका एन है ये क्या है? नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन, कि उसके पास कितने नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है वो आपके एन की वैल्यू हो जाएगी। तो वहां से आप उसका जो मैग्नेटिक मोमेंट है वो क्या कर सकता है, कैलकुलेट कर सकते हैं। उसके बाद जो आपके ट्रांजिशन एलिमेंट्स हैं ये कॉम्प्लेक्स फॉर्म करते हैं, राइट। कॉम्प्लेक्स फॉर्म करने का रीजन क्या होता है, क्योंकि इनका जो साइज है वो क्या है आपका स्मॉल है। इससे पहले आपके अल्कली और अल्कलाइन अर्थ मेटल्स होते हैं, उनके कंपैरिजन में जो ट्रांजिशन एलिमेंट्स हैं इनका साइज क्या है आपका स्मॉल। जब इनका साइज स्मॉल है तो इस वजह से कॉम्प्लेक्स बनाते हैं। दूसरा, इनके पास वेकेंट डी ऑर्बिटल्स हैं। अब वेकेंट डी ऑर्बिटल्स हैं ये आपकी हायर ऑक्सीडेशन स्टेट भी शो करते हैं, कर सकते हैं। और डी ऑर्बिटल वेकेंट होने की वजह से अगर कोई ऐसी आ, कम, आ, मतलब एटम है जो इलेक्ट्रॉन डोनेट मतलब डेटिव बॉन्ड बना सकता है, तो ये वो बनाने के लिए भी रेडी है क्योंकि इनके पास तो वेकेंट डी ऑर्बिटल्स प्रेजेंट है। और दूसरा, इनके पास जो न्यूक्लियर चार्ज है वो काफी हाई होता है, ठीक है, इस वजह से। दूसरा, आपने देखा होगा कि जो आपके डी ब्लॉक एलिमेंट्स हैं ये इंटरस्टिशियल कंपाउंड्स भी बनाते हैं। इंटरस्टिशियल कंपाउंड्स का मतलब होता है आ, जैसे कि आपके कंपाउंड है, एक एलिमेंट है, उसने अपना क्रिस्टल बना रखा है। जैसे हम सॉलिड स्टेट में पढ़ते हैं कि ये क्या बना बने हुए हैं, आपके क्रिस्टल्स बने हुए हैं, इस टाइप से आपके एटम्स अटैच्ड हैं।
अब देखिए जो बीच में आपको स्पेस दिख रहा है, यहाँ पे क्या है आपका एक बीच में स्पेस है। इन स्पेस में आकर के जब कोई कंपाउंड आपका इंसर्ट हो जाता है, जब कोई भी स्मॉल, अब स्मॉल आपका नॉन मेटल्स आएंगे, ठीक है, क्योंकि इनसे भी ज़्यादा स्मॉल तो वही होंगे। देखिए ये आपका एस ब्लॉक आता है, पी ब्लॉक आता है, बीच में कहीं आपका इस टाइप से डी ब्लॉक आ रहा है। जब आप इधर मूव करते हैं तो साइज क्या हो रहा है आपका, डिक्रीज। तो डी ब्लॉक से भी छोटा साइज तो पी ब्लॉक एलिमेंट्स का है, जो कि आपके नॉन मेटल्स होते हैं। तो ये जो आपकी साइट्स हैं इनको हम क्या बोलते हैं, इंटरस्टिशियल साइट्स या फिर वॉइड्स भी बोल देते हैं। तो ये जो आपकी स्मॉल साइट्स हैं इनमें आपके स्मॉल क्या आएंगे, नॉन मेटल्स ही इंसर्ट कर सकते हैं। बड़ा साइज होगा, मतलब मान लीजिए अब आपका जो गैप है यहाँ पे वो इतना है, बट आपका जो एटम है वो इतना बड़ा है तो वो तो इसमें इंसर्ट ही नहीं हो सकता ना, कंपेरेबल साइज होगा तभी तो इंसर्ट हो सकता है। तो इस वजह से जो आपके स्मॉल नॉन मेटल्स हैं वो क्या करेंगे, इन इंटरस्टिशियल साइट्स को ऑक्यूपाई करेंगे और यहाँ पे बॉन्ड की फॉर्मेशन कर लेते हैं, ठीक है। जैसे आपका हाइड्राइड हो गया या फिर आपका कार्बाइड्स हो गए, ये स्मॉल साइज के एटम्स होते हैं तो ये इनमें इंसर्ट कर जाते हैं। बट इनके जो कंपाउंड्स, जो आपके इंटरस्टिशियल कंपाउंड्स बनते हैं वो नॉन स्टोक्योमेट्रिक होते हैं, मतलब उनकी स्टोक्योमेट्री फिक्स नहीं होती। जैसे आपका सी ओ टू है, ये फिक्स है कि एक कार्बन और दो ऑक्सीजन से बनेगा, बट यहाँ पर ऐसा नहीं होता है, ठीक है। जैसे आपका आयरन है का जो क्रिस्टल है उसमें ऑक्सीजन जाके इंसर्ट होता है, तो यहाँ पे आपका आयरन होता है 0.94 एंड then oxygen. तो ये एक फिक्स स्टोक्योमेट्री नहीं है, ठीक है। ये क्या हो रही होती है आपकी, चेंज हो रही होती है। एंड इवन उसके बाद भी आपने देखा होगा कि जो आपके ट्रांजिशन एलिमेंट्स हैं इन्हीं से आपके एलॉयज भी बनते हैं, ठीक है। एलॉयज बनने का रीज़न क्या होता है, क्योंकि इनके जो एटॉमिक साइज हैं वो क्या होते हैं, सिमिलर होते हैं। इस वजह से जो आपके ट्रांजिशन एलिमेंट्स हैं उनमें एलॉयज की भी फॉर्मेशन हो जाती है, ठीक है। चलिए इसके बाद अभी जो बेसिक चीज़ें थी वो हमने डिस्कस कर ली हैं। अब हम इनके कुछ क्वेश्चंस को डिस्कस कर लेते हैं, पहले D Block Elements में, then हम F Block Elements एंड उनकी जो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है जहाँ पे एक्सेप्शंस और उनसे क्वेश्चन भी आते हैं वो डिस्कस करेंगे। तो देखिए जो हमारा सबसे पहला क्वेश्चन है जो कि आपका AIPMT 2015 में आया हुआ क्वेश्चन है, कह रहे कि because of lanthanide contraction, lanthanide contraction की वजह से which of the following pairs of elements have nearly same atomic radii, किनका एटॉमिक रेडियाई आपका सेम है। तो देखिए अभी हमने एक बात बताई कि जो आपकी थ्री डी, फोर डी एंड जो फाइव डी सीरीज है, थ्री डी से फोर डी आपका साइज क्या करता है, इंक्रीज करता है, जबकि फोर डी से फाइव, फाइव डी आपका साइज क्या रहता है यहाँ पे सेम रहता है, राइट। अब जो आपके एलिमेंट्स दिए हुए हैं इनमें हमें एटॉमिक नंबर भी दिया हुआ है, तो देखिए यहाँ तो ज़्यादा सोचने की ज़रूरत ही नहीं है, थ्री डी सीरीज आप सभी को याद रहती है। तो सबसे पहले आता है आपका स्कैंडियम, देन आता है आपका टाइटेनियम। तो यहाँ पे हमें टाइटेनियम क्या कर रखा है, ऑलरेडी दिया हुआ है, कह रहे हैं कि 22, अब आपको इतना तो पता है कि जो आपका स्कैंडियम है, इसका जो एटॉमिक नंबर है दैट इज 21, ये होता है आपका 22। उसके बाद क्या आता है आपका इट्रियम आता है एंड इसके बाद आता है आपका लैंथेनम। बट अब हमें वाई और एल ए जो है, मतलब इट्रियम और जो लैंथेनम है, इनका एटॉमिक नंबर तो हमें नहीं पता। तो देखिए, अगर आपने पीरियोडिसिटी वाला चैप्टर जो था मैंने जब बताया था उसकी अगर वीडियो देखी होगी तो मैंने वहां पे एक मैजिक नंबर की बात की थी, राइट। और मैजिक नंबर के अकॉर्डिंग अब आपको कितना प्लस करना है इसका एटॉमिक गेन करने के लिए, 18। जब 21 में आप 18 ऐड करेंगे तो इसका एटॉमिक नंबर आपका कितना आ जाएगा, 39। और जब लैंथेनम का चाहिए तब भी आपको 18 प्लस करना है, तो ये आ रहा है आपका थ्री फोर फिफ्टी सेवन, राइट। तो देखिए हमें याद करने की जरूरत नहीं है, हमने जस्ट 18 प्लस करके एटॉमिक नंबर कैलकुलेट किया। अब हमें और क्या क्या दे रखा है, हमें दे रखा है एक जिरकोनियम, तो जिरकोनियम तो आपका 39 के जस्ट बाद आएगा क्योंकि उसका एटॉमिक नंबर कितना है, 40। देन नेक्स्ट में है जिरकोनियम और निबोनियम, तो मतलब 41, इसके नेक्स्ट होगा ये आपका। नेक्स्ट है zirconium and hafnium, that is 72। अब ये चीज आपको पता होना चाहिए कि जो आपका लैंथेनम है इसके बाद आपके एफ ब्लॉक के एलिमेंट्स आते हैं एंड इसके बाद आता है आपका hafnium, that is 72 atomic number होता है उसका, ठीक है। और लास्ट है आपका टेंटेनियम जो कि आपका अफीनियम के बाद आता है क्योंकि उसका एटॉमिक नंबर आपको 73 दिया हुआ है। अब मैं वो कंपाउंड्स मार्क कर रही हूँ जो हमारे पास ऑप्शंस में हैं। पहला ऑप्शन कह रहा है कि टाइटेनियम और जो जिरकोनियम है उनका एटॉमिक नंबर सेम होगा। तो देखिए टाइटेनियम आपका ये है एंड जिरकोनियम आपका ये है, बट ये तो नहीं होगा सेम, यहाँ पे साइज आपका इंक्रीज होगा। जब आप थ्री डी से फोर डी में मूव कर रहे हो तो साइज क्या होगा आपका इंक्रीज। तो फर्स्ट ऑप्शन तो हमारा करेक्ट नहीं है, हमें तो वहां देखना है जहाँ पे साइज सेम होगा, लैंथेनॉइड कॉन्ट्रैक्शन होगी। नेक्स्ट बोल रहा है कि जिरकोनियम और निबोनियम बिल्कुल भी नहीं, एक पीरियड में तो लैंथेनाइड कॉन्ट्रैक्शन का कोई फर्क ही नहीं आ रहा, तो पीरियड में तो आपका साइज वैसे भी क्या करेगा, इंक्रीज ही करेगा, सॉरी पीरियड में साइज आपका डिक्रीज करेगा, तो ये भी करेक्ट ऑप्शन नहीं है। नेक्स्ट कह रहे हैं जिरकोनियम एंड अफीनियम, तो ये ऑप्शन जो है ये आपका बिल्कुल करेक्ट है क्योंकि अब यहाँ पे बीच में आपके बहुत सारे लैंथेनम के जो 14 एलिमेंट्स हैं वो आ चुके हैं एफ ब्लॉक के, उसके बाद आपका अफीनियम आया है। तो जिरकोनियम और जो अफीनियम है इनका साइज ऑलमोस्ट क्या है आपका सिमिलर है due to the lanthanoid contraction. तो जो आपका सी ऑप्शन है वो क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर। नेक्स्ट में दिया हुआ है जिरकोनियम एंड टेंटेनियम, बिल्कुल भी नहीं, जो आपके एलिमेंट का साइज है वो इस टाइप से सिमिलर होता है, ये डायगनली सिमिलर नहीं होता है। तो यहाँ पे जो आपका फर्स्ट ऑप्शन था वो क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर। उसके बाद जो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है जो कि आपका AIPMT 2015 का ही क्वेश्चन है, इसमें बोल रहा है कि which of the following process does not involve oxidation of iron. इनमें से कौन सी प्रोसेस है जो आयरन की ऑक्सीडेशन को इन्वॉल्व नहीं करती। तो चलिए सारी रिएक्शंस देखते हैं। पहला है रस्टिंग ऑफ आयरन शीट्स, कि जो आपका आयरन है जब उसकी रस्टिंग होती है तो पहले हमें पता होना चाहिए कि आपकी रिएक्शन क्या होती है। तो रस्टिंग में क्या होता है कि जो आपका आयरन है वो वाटर और ऑक्सीजन इन दोनों के प्रेजेंस में मॉइस्चर जब होता है उसमें आपकी रिएक्शन करता है, तो एनवायरनमेंट में ऑक्सीजन प्रेजेंट ही है और मॉइस्चर की वजह से वहाँ पे वाटर भी प्रेजेंट है। जब आयरन इन दोनों की प्रेजेंस में रिएक्शन करता है तो ये आपका बनाता है आयरन का oxide, that is F E two O three and X water molecules. ये कंपाउंड की आपकी फॉर्मेशन होती है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे जो आपका आयरन है ये किसमें है, जीरो ऑक्सीडेशन स्टेट में है, राइट। और जो आपका F E two O three है ये किसमें कन्वर्ट हो रहा है, अगर आप यहाँ पे ऑक्सीडेशन स्टेट कैलकुलेट करेंगे, आयरन की हमें नहीं पता, तो ये हो जाएगा आपका two x plus three into oxygen होता है माइनस टू, ये इक्वल्स टू जीरो। तो यहाँ से एक्स कितना आ जाएगा आपका प्लस थ्री। तो यहाँ पे जीरो से प्लस थ्री में आ रहा है, इलेक्ट्रॉन का क्या हो रहा है यहाँ पे आपका लॉस हो रहा है, तो मतलब इस केस में तो आपकी ऑक्सीडेशन हो रही है, बट हमें वो ऑप्शन देना है जहाँ पे ऑक्सीडेशन नहीं हो रही, तो फर्स्ट तो हमारा ऑप्शन नहीं हो सकता। देन जो सेकंड ऑप्शन है उसमें कह रहे हैं decolorization of blue blue copper sulphate solution by iron. अब आपने क्या किया, कॉपर सल्फेट की रिएक्शन करा रहे हो आयरन से, तो कह रहे हैं कि जो कॉपर सल्फेट है उसने अपना ब्लू कलर क्या कर दिया, डीकलराइज कर दिया। अब अगर आपने आपने याद होगा आपको नाइन्थ या टेंथ में आपने एक रिएक्टिविटी सीरीज पढ़ी थी जिसमें हम ये देखते हैं कि कौन सा मेटल ज़्यादा रिएक्टिव है। तो जो आपका आयरन है ये कॉपर के कंपैरिजन में क्या होता है, ज़्यादा रिएक्टिव होता है। इस वजह से यहाँ पे आयरन मेटल क्या करेगा, इस कॉपर को यहाँ से डिस्प्लेस करेगा, डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन होगी, तो ये बनाएगा आपका F E S O four plus copper, ये रिएक्शन होती है। आयरन यहाँ पे जीरो में है और यहाँ पे जा रहा है प्लस टू में, तो इस केस में भी क्या हो रही है आपकी ऑक्सीडेशन हो रही है। तो जो सेकंड ऑप्शन है वो भी हमारा करेक्ट नहीं है। नेक्स्ट में बोला कि जो आपका formation of F E O five from iron, iron से आप क्या बना रहे हो, एफ ई सॉरी आयरन से आपने F E C O five बनाया। तो देखिए अभी मैंने आपको बताया था कि जो आपका F E C O five है इसमें आयरन की ऑक्सीडेशन स्टेट क्या होती है, जीरो, और यहाँ पे भी आपका आयरन है इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट क्या है, जीरो। दोनों ही केस में आयरन की ऑक्सीडेशन स्टेट जीरो है, यहाँ पे कोई भी चेंजेस नहीं हुए। तो जो आपका सी ऑप्शन है ये क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर। यहाँ ना ऑक्सीडेशन हो रही है ना ही रिडक्शन हो रही है। अब उसके बाद जो आपको लास्ट डी ऑप्शन दिया हुआ है इसमें कह रहा है liberation of H two from steam by iron at a high temperature. तो जब आप आयरन के रिएक्शन किसके साथ करा रहे हो, स्टीम के साथ कराते हो। देखिए आयरन जो है वो आपके नॉर्मल कोल्ड या फिर हॉट वाटर के साथ रिएक्शन नहीं करता, आयरन स्टीम के साथ रिएक्शन करता है। तो इसने की वाटर स्टीम के साथ रिएक्शन, तो यहाँ पे क्या बनाएगा अपना आयरन जो है वो अपना ऑक्साइड बना लेता है प्लस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट में, एंड जो हाइड्रोजन गैस है वो आपकी रिलीज होती है। तो देखिए यहाँ पे भी आयरन जीरो से किस में जा रहा है, प्लस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट में मूव कर रहा है। तो मतलब डी ऑप्शन में भी क्या हो रही है आपकी ऑक्सीडेशन, तो ये ऑप्शन भी इसका राइट आंसर नहीं होगा। उसके बाद जो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है ये क्या कहता है, देखिए ये कह रहा है कि जो आपका मैग्नेटिक मोमेंट है वो 2.84 बोर मैग्नेटोन है जो कि हमें दे रखा है। आपको ये बताना है कि जो चार ऑप्शंस हैं इनमें से किस कंपाउंड का मैग्नेटिक मोमेंट 2.84 होगा, ठीक है। अब देखिए हमने जो फॉर्मूला है वो आपको बताया था, that is n into N plus two का अंडर रूट, ठीक है। उससे बोर मैग्नेटोन आता है जो कि इन्होंने हमें बताया कि मैग्नेटिक मोमेंट आपका 2.84 आ रहा है। एक तो आप इसको इस तरीके से भी कर सकते हैं कि यहाँ से आप n की वैल्यू क्या कर लें, डायरेक्ट कैलकुलेट करें इस इक्वेशन क्वाड्रेटिक इक्वेशन बना करके, और फिर इनमें देखें कि किसमें नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स कितने हैं, ठीक है। या फिर आप इतना भी कर सकते नहीं करना चाहते तो आप थोड़ा इतना आइडिया लगाइए 2.84 किसका स्क्वायर रूट होगा। अगर आपकी इसका वैल्यू 9 अंडर रूट आता तो रूट नाइन कितना होता है आपका 3, बट ये 3 से थोड़ा सा कम है तो मतलब ये जो है ये आपका इक्वल है रूट एट के, ठीक है। बस अब क्वाड्रेटिक इक्वेशन सॉल्व नहीं करेंगे, हमें पता है कि ये रूट एट है। अब रूट एट कैसे आ सकता है, यहाँ पे एन की वैल्यू कितनी होगी तब आपका यहाँ पे अंडर रूट एट आ सकता है। अगर यहाँ पे एन की वैल्यू 1 के केस में तो बिल्कुल भी नहीं आएगा, राइट। टू प्लस वन कितना होगा, थ्री, थ्री आएगा, बिल्कुल भी नहीं। अगर एन की वैल्यू मैं 2 कंसिडर करूँ तो मतलब यहाँ पे आएगा two and two, two two, four and four two ज़ा एट। पता चल गया हमें कि एन की वैल्यू क्या है आपकी 2 है। तो अब हमें ये देखना है कि किस में जो आपके नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स हैं वो कितने हैं आपके 2 हैं। तो चलिए सारे एलिमेंट्स को देख लेते हैं। तो सबसे पहले जो आपको दे रखा है that is nickel plus two. Nickel plus two की आपकी जो ऑक्सीडेशन स्टेट है वो क्या होगी, निकल की इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होती है आपकी three D eight four S two. अब क्योंकि यहाँ पे निकल आपका प्लस टू में है तो ये सिंपली हो जाएगा आपका थ्री डी एट। अब अगर यहाँ पे इलेक्ट्रॉन्स फिल करेंगे आप डी ऑर्बिटल में तो देखिए आपको 8 इलेक्ट्रॉन्स को फिल करना है यहाँ पे, 1 2 3 4 5, पहले सिंगल देन पेयरिंग 6 7 8, दो क्या रह गए अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स, और हमें दो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स ही तो निकाल देखना था, तो मतलब फर्स्ट ऑप्शन तो हमारा करेक्ट है। अब हम मूव करते हैं टाइटेनियम की तरफ। तो देखिए स्कैंडियम के बाद टाइटेनियम आता है जो कि होता है आपका three D two four S two, ये इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होती है। तो जब टाइटेनियम प्लस थ्री की बात करेंगे तो सिर्फ थ्री डी वन, इस केस में जो आपका अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है वो एक ही है, तो ये तो ऑप्शन नहीं हो सकता। देन आता है आपका क्रोमियम प्लस थ्री। देखिए क्रोमियम प्लस थ्री में तो आपको याद होगा हमारे पास तीन अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन थे, that is three D three, यहाँ भी तीनों ही अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होंगे क्योंकि पहले डी ऑर्बिटल में हमने सिंगल इलेक्ट्रॉन फिल करना है, तो यहाँ तीन अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है, ये भी हमारा ऑप्शन नहीं हो सकता। लास्ट है आपके पास कोबाल्ट प्लस टू, जिसमें क्या होता है आपका, मतलब कोबाल्ट की अगर सबसे पहले बात करूं तो three D seven four S two होता है। देन जब कोबाल्ट प्लस टू की बात करेंगे तो आपके पास कितना आएगा, थ्री डी सेवन आ जाएगा। थ्री डी सेवन जब आप फिल करेंगे तो यहाँ पे हमने एट फिल किया था, सेवन फिल करना है तो मतलब ये एक इलेक्ट्रॉन आप फिल नहीं करेंगे, तो इस केस में भी आपके पास तीन अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स होंगे, तो मतलब ये भी हमारा ऑप्शन नहीं होगा। तो जो करेक्ट ऑप्शन है जहाँ पे दो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स है वो है आपका option A, that is nickel plus two. तो देखिए जो आपका neet 2016 में एक क्वेश्चन आया हुआ है जो कि आपका एफ ब्लॉक एलिमेंट्स का क्वेश्चन है, और यहाँ पे आपसे क्या पूछा है, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन पूछी है, ठीक है। अब सबसे पहले क्वेश्चन हमारे माइंड में जो आया वो ये कि हम इन कंपाउंड्स की इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन कैसे याद रखें। बहुत सारे ऐसे भी कंपाउंड्स होते हैं जिनमें कुछ ना कुछ एक्सेप्शन होता है, अब हमें एक्सेप्शन से याद नहीं रहते। तो देखिए, तो अब पहले बात करते हैं, मैं आपको कॉन्फ़िगरेशंस के कुछ पॉइंट्स बताती हूँ कि जो आपको चीज़ें याद रखनी है। जैसे जो आपके एफ ब्लॉक की फर्स्ट सीरीज है, फर्स्ट सीरीज का मतलब है जो आपका लैंथेनम के बाद आता है, मतलब जो आपका 57 से 71 वाली जो सीरीज है, जो कि लैंथेनम सीरीज कहते हैं हम, इस लैंथेनम सीरीज में आप जब एफ ऑर्बिटल्स में इलेक्ट्रॉन फिल करोगे तो इसमें आपका four F two and four F eight, ये एफ के जो ऑर्बिटल्स हैं ये कभी भी फिलअप नहीं होते हैं। मतलब क्या कहना चाह रही हूँ मैं, अगर आपको वो समझ नहीं आया तो देखिए अभी देखते हैं। जैसे कि सबसे पहले आता है आपका लैंथेनम, ठीक है, लैंथेनम D block element है जिसका एटॉमिक नंबर होता है आपका 57। लैंथेनम आपका जो स्कैंडियम होता है उसी के नीचे नीचे आता है, राइट। तो इसकी जो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होगी पहले three D four D five D, right. तो यहाँ पे आता है आपका five D one, five D के बाद नेक्स्ट सिक्स एस टू, ये है आपका लैंथेनम का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन। आपको थोड़ा सा याद रहे इसलिए मैंने लैंथेनम को पहले लिया। लैंथेनम के बाद जो आपका नेक्स्ट कंपाउंड आता है दैट इज सीरियम, जिसकी एटॉमिक नंबर है 48। अब मैं सिर्फ एटॉमिक नंबर को काउंट करूंगी, ठीक है, बाकी बातें नहीं कर रहे। तो अब इसके बाद जो आपका एफ ऑर्बिटल है वो क्या हो रहा है, आपका फिल होना शुरू हो गया। तो अब क्या होना चाहिए, आप, आप लिखेंगे यहाँ पे पहले आएगा four F one, then five D one and six S two, उसके बाद आएगा आपका नंबर 49। तो अब एक्चुअल में होना क्या चाहिए था, आपकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन इसकी four F two, five D one and six S two. But अभी मैंने क्या बोला कि जो फोर एफ टू ऑर्बिटल है वो आपका कभी भी फिलअप नहीं होता है, right. Four F two orbital आपका क्या नहीं होता, फिल नहीं होता। तो इस केस में ये करता क्या है, ये कंपाउंड एक्सेप्शनल ये है, यहाँ पे एक्सेप्शन आपका कि जो ये डी ऑर्बिटल का अपना जो एक इलेक्ट्रॉन है वो भी एफ में ही इंसर्ट करेगा और यहाँ पे आएगा आपका four F three and six S two. ये क्या है, इसकी एक्सेप्शनल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन जो कि आपको याद रखनी है, ठीक है। ठीक है, उसके बाद जैसे जैसे आपका एटॉमिक नंबर इंक्रीज होगा, जैसे सिक्सटी हुआ, सिक्सटी वन हुआ, तो आपको क्या करना है, सिर्फ एफ ऑर्बिटल जो है उसी में आपके इलेक्ट्रॉन सब ऐड ऑन होते हुए जाएंगे। जैसे ये फोर एफ फोर हो जाएगा, then four F five, four F six, four F seven, four F seven तक आपका आ जाएगा यहाँ पे sixty two and then sixty three. ये आपकी जो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है ये बिल्कुल सही चलेगी। जैसे यहाँ पे अभी आपको दे भी रखा है कि जो आपका एटॉमिक नंबर सिक्सटी थ्री है उसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन आएगी four F seven and then six S two. तो यहाँ पर हम ऑप्शन देख सकते हैं कि किस में आपको स्टार्टिंग कंपाउंड में four F seven and sixty two दे रखा है, सिक्स एस टू तो देखिए बिल्कुल गलत, यहाँ पे भी डी में इलेक्ट्रॉन फिल है, गलत। ये दोनों ऑप्शंस आप कंसिडर कर सकते हो क्योंकि इन दोनों में four F seven six S two दिया हुआ है। सिक्सटी थ्री के बाद आपका नेक्स्ट कंपाउंड क्या आएगा आपका सिक्सटी फोर, जिसमें फिल क्या होना चाहिए आपका four F eight and six S two, but अभी मैंने बोला फोर एफ एट आपका फिल नहीं होगा, तो यहाँ पे क्या फिलिंग होगी, ये कहेगा फोर एफ सेवन और जो आपका एक इलेक्ट्रॉन बच रहा है ना आप उसको डी में भेज दो एंड then six S two, ये होगी सिक्सटी फोर की इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन। देन जब आपका सिक्सटी फाइव आएगा, इसमें फिल तो फोर एफ एट होना चाहिए था बट नहीं हुआ। अब नेक्स्ट में आपका क्या आएगा four F nine and then six S two. ठीक है, तो ये दो तीन जो आपको कहाँ पे चेंज हो रहा है, कहाँ डी ऑर्बिटल फिल हो रहा है, कहाँ डी ऑर्बिटल फिल नहीं हो रहा, उसको थोड़ा सा आपको यहाँ पे क्या करना है, ध्यान देना है। ठीक है, तो ये हो जाएगी आपके सिक्सटी फाइव की इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन और क्वेश्चन में हमसे सिक्सटी फोर एंड देन उसके बाद आपसे जो सिक्सटी फाइव है उन्हीं की इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन हमसे पूछी है। तो सिक्सटी फोर की है four F seven five D one, तो four F seven five D one and then four F nine six S two. तो जो आपका सी ऑप्शन है ये इस केस में क्या हो जाएगा आपका राइट आंसर। तो देखिए लेंथेनाइड में जो ऑर्बिटल्स फिलअप नहीं होने थे वो मैंने आपको बताया। अब अगर यहीं पे मैं एक्टेनॉइड्स की बात करूं कि जो एक्टेनॉइड्स हैं उनमें कौन सा ऑर्बिटल आपका फिल नहीं होता है, ठीक है, तो देखिए उस केस में आपका जो फाइव एफ वन है ये भी फिल नहीं होता, फाइव एफ फाइव भी फिल नहीं होगा एंड फाइव एफ एट। ये जो तीन ऑर्बिटल्स हैं ये आपके नॉन नहीं है, मतलब इनमें आप जो इलेक्ट्रॉन्स हैं वो फिलअप नहीं करेंगे। तो जो आपका कंपाउंड है वो शुरू होता है आपका थोरियम से। तो पहले एक्टेनियम जो कि आपका एक डी ब्लॉक एलिमेंट ही है, इसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या होगी, लैंथेनम के नीचे आता है एक्टेनियम, तो ये हो जाएगा आपका six D one and then six S two.
जिसका एटॉमिक नंबर है आपका 89। देन जब आप 90 पे जाएंगे तो होना तो क्या चाहिए था, जैसे आपका ये कंपाउंड था तो four F one, five D one, six S two, but अभी हमने बोला कि यहाँ पे फाइव एफ वन तो फिल ही नहीं होगा। जब फाइव एफ वन फिल नहीं होगा तो ये अपना एफ ऑर्बिटल अपना इलेक्ट्रॉन किस में भेजेगा, डी में। तो यहाँ पे आएगा आपका six D two and then, sorry यहाँ पे सेवन एस आएगा, right, and then seven S two, ये इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन हो जाएगी। उसके बाद जब आप 91 पे मूव करेंगे, देखिए एक्चुअल में तो यहाँ पे होनी क्या चाहिए थी, फाइव एफ वन होनी चाहिए थी, बट वो नहीं हुई। अब नेक्स्ट में क्या आएगी आपकी, एफ ऑर्बिटल फिल होना शुरू हो जाएगा यहाँ से, तो ये आएगा आपका फाइव एफ टू, देन आएगा आपका six D one and then seven S two. तो अब ये क्या होता जाएगा आपका कंटिन्यू चलेगा। बट जब आपके फाइव एफ फाइव का फिल होने की बारी आएगी, जैसे आपका 92, 93, 94, तो यहाँ पे आया five F three and then five F four, ठीक है। बट जब 94 पर आ गए आप, तो 94 पे आना चाहिए था आपका फाइव एफ फाइव, बट आपका फाइव एफ फाइव नहीं हो रहा, तो ये करेगा यहाँ पे फाइव एफ सिक्स, जो डी ऑर्बिटल है उसका इलेक्ट्रॉन हमने यहाँ फिल करा दिया, एंड देन आ गया आपका सेवन एस टू। और 95 क्या लेगा, ये लेगा आपका five F seven seven S two, ठीक है। अब 96 की अगर बात करें तो ये क्या करेगा, दोबारा डी इलेक्ट्रॉन फिलिंग शुरू करेगा। क्यों? क्योंकि इसको अपनी half filled electronic configuration maintain रखनी है, इस वजह से। अब इसको डी ऑर्बिटल में एक इलेक्ट्रॉन भेजने की वजह से इसे क्या मिल गई, एक हाफ फिल्ड मिल गई। होना तो यहाँ पे फाइव एफ एट चाहिए था, बट फाइव एफ एट नहीं हुआ, उसने डी को इलेक्ट्रॉन दिया, एक्सेप्शन यहाँ से आया। देन जो बारह जब आप 97 पे मूव करोगे तो फाइव एफ एट तो ये फिल हो चुका, जो कि नहीं हुआ एक्चुअल में तो, बट यहाँ पे आएगा आपका five F nine and then seven S two. तो इस टाइप से जो आपके एक्टिनॉइड्स हैं इनकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन कंटिन्यू रहेगी। उसके बाद आपका 9, 10, 11, 12, 13, 14 तक कंटिन्यू रहेगा। ओके, तो इस टाइप से आपके जो लैंथेनॉइड्स और जो एक्टिनॉइड्स हैं उनकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशंस आपको फिल करनी होती हैं, ठीक है।
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें डाउटनट ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।